जय श्री राम दोस्तों, कैसे आप? उम्मीद करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, अगर आप ऑफिस के अंदर वर्क करते हैं, कहीं ना कहीं किसी ना किसी ऑफिस के अंदर आप वर्क करते होंगे और आप वहाँ पे वर्क करते होंगे तो वहाँ पर आप अटेंडेंस भी लगाते होंगे कि आप एबसेंट लगाना है, प्रेजेंट लगाना है, तो आप किस टाइप से एबसेंट लगाते हो, प्रेजेंट लगाते हो या लीव लगाते हो, तो आप वहाँ पर क्या है एबसेंट प्रेजेंट भी शो कराते होंगे। तो आज मैं आपको एक्सेल के अंदर Fully Automated Attendance Sheet बनाना बताऊंगा कि कैसे हम एक्सेल के अंदर Fully Automated Attendance Sheet बना सकते हैं। जो मैं आपको Attendance Sheet बनाना बताऊंगा वो कैसे बताऊंगा। तो यहाँ पे लास्ट में आएंगे तो देखिए लास्ट में मैंने यहाँ पे दिया हुआ है क्या, प्रेजेंट, उसके total present, absent, holiday and total working days के उसने कितने वर्किंग डेज वर्क किया। तो मैं यहाँ पे देखता हूँ तो देखिए इसके प्रेजेंट है 21, एबसेंट 3 है, हॉलीडेज 4, तो इसकी टोटल जो वर्किंग डेज हुआ कितना 25। जैसे मैं यहाँ पर एबसेंट लगाता हूँ, जैसे मैंने यहाँ पे एबसेंट किया एल, तो यहाँ पे देखिए क्या हो गया, प्रेजेंट 20 हो गई, एबसेंट 4 हो गई और वर्किंग डेज कितने हो गए 24। मैं यहाँ पर इसकी एबसेंट लगा देता हूँ एल, तो देखिए अब कितना 19 प्रेजेंट हो गई उसकी, एबसेंट 5 हो गई, हॉलीडेज 4 और वर्किंग डेज कितना हुआ 23। प्लस उसके साथ साथ ही आप यहाँ पे देखेंगे तो मैंने यहाँ पे जैसे प्रेजेंट लगा रखा है तो प्रेजेंट का कलर क्या आ रहा है, ग्रीन आ रहा है। लेकिन जैसे मैं यहाँ पे लीव लिख रहा हूँ तो लीव का कलर क्या आ रहा है, ऑरेंज कलर आ रहा है। तो इस टाइप से आप फॉर्मेट भी कैसे क्रिएट कर सकते हो। Then उसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि आप यहाँ पर जैसे ही मंथ नेम चेंज करेंगे, आप यहाँ पर मंथ नेम चेंज करते ही क्या होगा, ऑटोमेटिक यहाँ पर डेट चेंज हो जाएगी। प्लस साथ ही साथ क्या होगा, आपके डे भी चेंज हो जाएंगे उसी डेट के अकॉर्डिंग। देखिए मैंने यहाँ पे क्या है, ये एक सीट और क्रिएट कर रखी है, मतलब एक सीट और बना रखी है। अब इस सीट पर आप देखेंगे तो यहाँ पर मैंने जो बनाया हुआ है वो क्या है, जनवरी मंथ का बनाया हुआ है। तो यहाँ पर जनवरी मंथ, जनवरी मंथ जो हुआ है क्या है आपका, जो जनवरी मंथ स्टार्ट हुआ है वो सैटरडे से स्टार्ट हुआ है। तो यहाँ पर आपको क्या है सैटरडे। Then आपकी डेट देखेंगे तो डेट इसके अंदर क्या है आपकी 31 तक। उसके बाद में आप संडे देखेंगे, यहाँ पर देखिए जो संडे है, संडे का कलर ऑटोमेटिक यहाँ पर चेंज है। जैसे मैंने यहाँ पर क्या है, जो संडे का कलर दिया हुआ है ग्रे। अब मैं यहाँ पर जैसे मंथ नेम चेंज करूँगा, यहाँ पर मैं फरवरी लिखूंगा, मार्च लिखूंगा, तो उसी के अकॉर्डिंग क्या हो जाएंगे, हमारे डे भी चेंज हो जाएंगे। साथ ही साथ जो, जो आपके संडे हैं उन संडे के कलर भी ऑटोमेटिक यहाँ पर चेंज हो जाएंगे। तो देखिए यहाँ पर मैं मंथ नेम चेंज करता हूँ, यहाँ पर मैं लिखता हूँ मैं क्या, फरवरी। तो यहाँ पर मैंने क्या लिखा, फरवरी, और फरवरी लिखने के बाद एंटर करता हूँ तो देखिए ऑटोमेटिकली जो फरवरी है आपकी कब से स्टार्ट हो रही है, ट्यूसडे से। और जो संडे है वो क्या है, 6 तारीख का संडे है। तो देखिए यहाँ पर आपका जो कलर चेंज हुआ किसका, संडे का 6 तारीख के अंदर कलर चेंज हुआ है। ठीक है, यहाँ पर मैं लिखता हूँ मार्च, यहाँ पर मैंने मार्च टाइप किया तो देखिए जैसे ही मार्च का जो डे स्टार्ट होगा वो डे शो कराएगा, प्लस जिस जिस डेट पर संडे होंगे उसी डेट पर ऑटोमेटिक यहाँ पर कलर चेंज हो जाएंगे। मैंने यहाँ पर मार्च लिखा, एंटर किया तो देखिए मार्च ट्यूसडे से स्टार्ट हुआ, ठीक है। और ट्यूसडे से स्टार्ट होने के बाद छः तारीख का इसका भी संडे था। और यहाँ पर आप देखेंगे तो देखिए क्या है, थर्टी फर्स्ट डे का, मतलब इकतीस दिन का शो करा रहा है। मैं यहाँ पे फरवरी लिखता हूँ तो देखिए फरवरी 2022 के अंदर कितने दिन का था, 28 का। तो यहाँ पे ऑटोमेटिक क्या आ जाएगा आपका, 28 आ जाएगा। यहाँ पर मैंने फरवरी लिखा, फरवरी लिखते ही देखिए यहाँ पर क्या हुआ, 28, ठीक है। अब 29, 29, 30 और 31 ऑटोमेटिक यहाँ से डिलीट हो चुके हैं। तो फरवरी हमारा 28 डेट का था तो यहाँ पर ऑटोमेटिक 28 आ गए। तो इस टाइप से आप यहाँ पर जिस मंथ का नेम दोगे उसी मंथ के अकॉर्डिंग तो आपके डे चेंज हो जाएंगे, साथ ही आपकी उसी मंथ के अकॉर्डिंग आपको क्या शो कराएगा, डेट शो कराएगा। एंड उसके साथ ही साथ जैसे आपका संडे होगा, जिस मंथ के अंदर जिस डेट पर संडे होगा उसी डेट के अकॉर्डिंग क्या होगा, यहाँ पर आपका कलर फिल हो जाएगा। एक एग्जाम्पल में यहाँ पे क्या है, यहाँ पे लिखता हूँ अप्रैल, तो देखिए अब अप्रैल क्या है हमारा थर्टी डेज का, ठीक है। अप्रैल थर्टी डेज स्टार्ट कब से हुआ हमारा, फ्राइडे से। और जो संडे था, पहला संडे कितने का था, तीन तारीख का। तो देखिए यहाँ पे तीन तारीख के अकॉर्डिंग आपको क्या है, कलर फिल हो गए। तीन का था, फिर दस का, फिर क्या नाम है सत्रह का, चौबीस। तो देखिए इस टाइप से ऑटोमेटिक यहाँ पे क्या हुए, कलर भी फिल हो गए। तो इसी टाइप से मैं क्या है एक्सेल के अंदर आज आपको Fully Automatic Attendance Sheet बनाना बताऊंगा कि कैसे हम एक्सेल के अंदर Fully Automatic Attendance Sheet बना सकते हैं। मैं Lokesh Surya LS digital academy के YouTube Channel पर आप सभी का स्वागत करता हूं। अभी आप हमारे YouTube Channel पर नए हैं तो हमारे YouTube Channel को अभी के अभी Subscribe कर लें, प्लस बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि ऐसे ही आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। तो चलिए बिना किसी देर के शुरू करते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैंने क्या है सीट इंसर्ट करा ली। अब सीट इंसर्ट कराने के बाद मैं यहाँ पे लिख देता हूँ क्या मैं, attendance sheet of the month. तो यहाँ पर मैं attendance sheet of the month, तो यहाँ पे लिखा मैंने क्या है attendance sheet of the month. उसके बाद मैं यहाँ पे कुछ रॉ में सेलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ तक इसको क्या कर देता हूँ, इन रॉ को सेलेक्ट किया। जैसे मैंने यहाँ पे ये कुछ रॉ और कॉलम सेलेक्ट किए, यहाँ से मैंने ई से लेके वी तक। उसके बाद इसको क्या करता हूँ मैं यहाँ पर मर्ज एंड सेंटर पर क्लिक कर देता हूँ। जैसे मैं मर्ज एंड सेंटर पर क्लिक करूँगा तो देखिए हमारे सेल मर्ज हो चुके हैं और टेक्स्ट लिखा हुआ सेंटर में आ चुका है। उसके बाद मैं यहाँ पे क्या इसका साइज दे देता हूँ, जैसे कि एग्जांपल मैंने थर्टी सिक्स साइज दिया और जो भी आप कलर रखना चाहते हो मैं यहाँ पर कलर फिल कर देता हूँ, इसको बोल्ड कर देता हूँ और इसके अंदर मैंने रेड कलर फिल कर। उसके बाद मैं यहाँ पे मंथ नेम लिख देता हूँ, तो यहाँ पे मैंने मंथ नेम लिखा जनवरी और इसको भी मैं इस टाइप से सिलेक्ट करता हूँ जैसे मैंने यहाँ तक सेलेक्ट किया इसको, और सेलेक्ट करने के बाद में इसको भी मैं मर्ज एंड सेंटर, देन इसका भी साइज मैं यहाँ पे इंक्रीज कर देता हूँ 36 और बोल्ड कर दिया और इसको मैं कलर दे देता हूँ। ठीक है, तो यहाँ पर मैंने इस टाइप से फ़िलहाल यहाँ पर Attendance Sheet और मंथ का नेम लिखा। तो देखिए इस टाइप से मैंने फ़िलहाल क्या है यहाँ पर हेडिंग्स लिखी हैं। उसके बाद क्या करता हूँ मैं यहाँ पर फ्रॉम एंड टू, यहाँ पर मैंने क्या लिख दिया, फ्रॉम लिख दिया और यहाँ पे लिख दिया मैंने क्या, टू। फ्रॉम को मैं यहाँ पर सेलेक्ट करता हूँ ओ तक और इसको भी मैं मर्ज एंड सेंटर कर देता हूँ। देन उसके बाद यहाँ पर फॉन्ट साइज, इसका जैसे मैंने एक, एक एग्जांपल ये फॉन्ट साइज दिया, इसको बोल्ड कर दिया और इसके अंदर कलर फिल कर देता हूँ कोई भी कलर, और इसको मैंने यहाँ पर फॉन्ट कलर दे दिया। जैसे एक एग्जांपल मैंने ये कलर दिया। देन मैं यहाँ पर टू को सिलेक्ट करता हूँ, टू को सिलेक्ट किया, इसको भी मर्ज एंड सेंटर्स, इसका साइज मैंने यहाँ पर 24 दिया। देन इसके अंदर भी मैंने सेम कलर दिया और यहाँ पर बोल्ड कर दिया। उसके बाद मुझे यहाँ पे क्या शो करानी है, स्टार्ट डेट, तो जो आपकी डेट है वो कहाँ से स्टार्ट हो रही है, मतलब फ्रॉम, और यहाँ पे आपको क्या है टू, मतलब जो आपकी एंड डेट होगी वो शो करानी है। तो सबसे पहले तो यहाँ पे देखिए आप क्या करेंगे, यहाँ पे एक फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, क्योंकि मुझे जो स्टार्ट डेट शो करानी होगी वो इसके अकॉर्डिंग शो करानी होगी, जो यहाँ पर हमारा मंथ नेम होगा उसी के अकॉर्डिंग क्या शो कराए, यहाँ पर स्टार्ट डेट शो कराए। तो यहाँ पे मैं फॉर्मूला अप्लाई करूंगा इक्वल टू डेट वैल्यू, ठीक है। तो यहाँ पे मैं क्या लिखूंगा, डेट वैल्यू। तो यहाँ पर मैंने डेट वैल्यू लिखा। डेट वैल्यू लिखने के बाद में आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे लिखना है इन्वर्टेड कॉमा के अंदर आप inverted comma one, then again inverted comma से इसे आप क्लोज कर दीजिए। उसके बाद आप यहाँ पे देंगे एंड का साइन। एंड साइन देने के बाद में अब आप क्या करेंगे, जो आपकी जो डेट स्टार्ट हो, जो डेट स्टार्ट हो वो किसके अकॉर्डिंग हो, यहाँ पर जो मंथ लें उसी मंथ के अकॉर्डिंग। तो यहाँ पे क्या करता हूँ मैं, इस मंथ वाले सेल को यहाँ पर सेलेक्ट कर लूँगा, ठीक है। मैंने यहाँ पे डेट वैल्यू लिखा, डेट वैल्यू लिखने के बाद में ब्रैकेट ओपन किया, इन्वर्टेड कॉमा के अंदर वन लिखा, एंड का साइन देने के बाद में जहाँ पर भी मैं मंथ का नेम लिखूँ उस मंथ के अकॉर्डिंग वहाँ पे क्या शो करा दे, डेट शो करा दे। तो यहाँ पर मैंने इस मंथ को सिलेक्ट किया, उसके बाद ब्रैकेट क्लोज करके एंटर। तो देखिए जैसे मैं यहाँ पे एंटर करूंगा तो एंटर करने के बाद में आपको क्या दिखाएगा, ये वैल्यू के अंदर शो कराएगा। तो अब इस वैल्यू को हमें क्या करना है, डेट के अंदर कन्वर्ट करना है। तो डेट में कन्वर्ट करने के लिए आपका जो यहाँ पर नंबर का ऑप्शन है, तो आप नंबर के अंदर देखिए यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है जनरल। आप यहाँ पे जनरल पे क्लिक करेंगे, जनरल पे क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पे किस पर क्लिक कर लेना है, लॉन्ग डेट पर। तो आप यहाँ पे लॉन्ग डेट पे क्लिक करिए। जैसे देखिए आप लॉन्ग डेट पे क्लिक करेंगे तो आपकी ये पूरी डेट डे के साथ में आ चुकी है। अब डे के साथ आने के बाद आप इनको क्या करिए, सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद आप क्या करिए, यहाँ पर सेलेक्ट करिए इनको। जैसे मैंने यहाँ तक सेलेक्ट किया, सेलेक्ट करने के बाद मैं इसको merge and centre, merge centre कर देता हूँ, इसका साइज दे देता हूँ। जैसे मैंने यहाँ पर इसका साइज ये रखा है, इसको बोल्ड कर दिया और उसके बाद में इसके अंदर मैं कोई भी कलर फिल कर देता हूँ। जैसे मैंने इसके अंदर ये कलर फिल किया और फॉन्ट कलर मैंने इसके अंदर ग्रीन दे दिया। आप कोई भी कलर फिल कर सकते हो। उसके बाद में अब यहाँ पे क्या शो करानी है मुझे, टू।
मतलब जो डेट दिखानी है यहाँ पर इसकी क्या दिखानी है, टू मतलब एंड की डेट दिखानी है। तो एंड की डेट शो कराने के लिए मैं यहाँ पे क्या करूँगा, इक्वल टू, इक्वल टू यहाँ पर क्या लिखूंगा, ई ओ मंथ। यहाँ पे मैं फॉर्मूला लिखूंगा क्या, E O month, bracket open, bracket open. उसके बाद क्या मांग रहा है ये आपको, स्टार्ट डेट। तो आपको क्या करना है, जो आपकी यहाँ पे डेट का जो शो कराया है आप इस डेट को यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिए। डेट को सेलेक्ट करने के बाद कॉमा जीरो ब्रैकेट क्लोज। तो उसके अंदर क्या है, मुझे नेक्स्ट मंथ का कोई डे नहीं शो कराना है, तो इसलिए मैंने यहाँ पे जीरो लिखा और उसके बाद एंटर कर दिया। तो देखिए इसको भी आपको वैल्यू के अंदर शो कराएगा। तो अब आपको क्या करना है, यहाँ पर जनरल पर ही आएंगे और लॉन्ग डेट पर क्लिक कर दीजिए। यहाँ पे जैसे आप लॉन्ग डेट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ भी आपको क्या है, लॉन्ग डेट शो कराएगा। अब इनको सेलेक्ट कर लीजिए। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर मर्ज एंड सेंटर कर दीजिए और इसके अंदर भी आप सेम यही कलर फिल कर दीजिए, बोल्ड कर दीजिए और इसके अंदर मैं कलर दे देता हूँ। तो देखिए यहाँ पर मैंने क्या है, फ्रॉम और टू की डेट दी। अब उसके बाद मुझे क्या करना है, यहाँ पर एम्प्लॉयज़ की सारी डिटेल शो करा लेनी है। जो हमारी एम्प्लॉयज़ हैं उनकी डिटेल ले लेता हूँ। तो देखिए मैं इस डिटेल को क्या करता हूँ, यहीं से कॉपी कर लेता हूँ और सेलेक्ट करने के बाद मैं क्या कर लेता हूँ, उसकी कॉपी। तो यहाँ से मैंने डिटेल की फ़िलहाल कॉपी कर ली है। आपको क्या है, आपको न्यू बनानी हो तो आप यहाँ पर न्यू बना सकते हो। कॉपी करने के बाद यहाँ पर सीट टू पर आता हूँ और यहाँ पर इसको क्या कर देता हूँ, पेस्ट कर देता हूँ। तो मैंने यहाँ पर कंट्रोल we के साथ में पेस्ट किया और यहाँ पर डबल क्लिक के साथ में इनको सेट कर लेता हूँ कॉलम्स को। यहाँ पर मैंने ये कॉलम सेट किए। अब देखिए यहाँ पर मुझे क्या शो कराना है, डेट शो करानी है कि यहाँ पर इसके सामने क्या दिखाए, डेट दिखाए। तो डेट के लिए मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर इक्वल टू मतलब इक्वल का साइन यूज़ करूँगा और इक्वल का साइन यूज़ करने के बाद जो आपकी जनवरी डेट है फर्स्ट, आप इसको सिलेक्ट कर लीजिए। इसको सिलेक्ट करने के बाद आप एंटर कर देंगे। जैसे आप एंटर करेंगे तो यहाँ पे देखिए आपकी ये डेट शो करा देगा। अब ये देखिए क्या शो करा रही है, फुल डेट शो करा रहा है, लेकिन मुझे यहाँ पे क्या शो करानी है, डेट वन मतलब फर्स्ट डेट शो करानी है। तो उसके लिए क्या करूँगा, मैं सेल को सिलेक्ट करूँगा। सेल को सिलेक्ट करने के बाद में आप वापस यहीं पे डेट पर ही आएंगे। यहाँ पर आप डेट पर क्लिक करिए। डेट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा क्या, मोर नंबर फॉर्मेट। आप यहाँ पर मोर नंबर फॉर्मेट पर क्लिक करिए। मोर नंबर फॉर्मेट पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे किस पर क्लिक करना है, कस्टम पर। आप यहाँ पे कस्टम पर क्लिक करने के बाद जो आपका टाइप है, यहाँ पर टाइप पे क्या कर दीजिए, डी टाइप कर दीजिए। यहाँ पर मैंने क्या किया, सिंगल डी टाइप किया और उसके बाद ओके कर दिए। तो जैसे ही देखिए ओके किया तो यहाँ पर क्या आ गया, वन आ गया। अब ये देखिए जो यहाँ पर वन आया है, अब सेम मुझे यहाँ पर टू थ्री स्टेप से शो कराना है। तो देखिए हम यहाँ पर मैनुअल टाइप करेंगे तो मैनुअल टाइप करने के बाद में क्या होगा, यहाँ पर जो जैसे हम मंथ नेम चेंज करेंगे तो ये हमारे यहाँ पर चेंज नहीं होगा। तो इसलिए हम यहाँ पर मैनुअल टाइप नहीं करेंगे, यहाँ पर हमें क्या है, फॉर्मूला ही यूज़ करना है। तो अब इसके लिए मैं कौन सा फॉर्मूला यूज़ करता हूँ, तो उसके लिए मैं यहाँ पे फॉर्मूला अप्लाई करता हूँ। तो फॉर्मूला क्या लिखूंगा मैं, equal to if bracket open, किसको मैं इस डे को सिलेक्ट करूंगा, इस डे को सिलेक्ट करूंगा। डे को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे यूज़ करूंगा मैं लेस देन।
लेस देन किस डेट के, आप यहाँ वाले जो आपकी एंड डेट है मतलब टू डेट है, आप उसको सेलेक्ट कर लीजिए। उसको सेलेक्ट करने के बाद में आप क्या करिए, यहाँ पर कॉमा, मैंने यहाँ पे लिखा है if, if miss यदि, यदि आपका क्या है एफ नाइन पर, एफ नाइन पर लेस देन क्या है, कम वैल्यू है किसके, जो आपकी डेट दे रखी है यहाँ पर, कि यदि एफ नाइन पर यहाँ पर मतलब आपकी जो डेट दे रखी है इसके अंदर किससे टू की डेट है, जो हमारी टू डेट है इससे कम है, मतलब मैंने लेस देन यूज़ किया तो कम है, तो क्या करें इस डेट के अंदर, आप इस डेट के अंदर वन वैल्यू क्या कर दे, उसके अंदर प्लस कर दे। मैंने यहाँ पे फॉर्मूला अप्लाई किया, if miss यदि एफ नाइन के अंदर हमारी क्या है जो डेट है, मतलब जो डे है एफ नाइन के अंदर किससे टू वाली डेट से कम है, तो क्या करे वो एफ नाइन के अंदर वन वैल्यू क्या कर दे, उसको प्लस कर दे। उसके बाद कॉमा, अदरवाइज क्या दिखाए वो ब्लैंक। तो मैं यहाँ पे इन्वर्टेड कॉमा और इन्वर्टेड कॉमा को साथ ही साथ क्लोज कर दूंगा, ब्रैकेट क्लोज एंटर। तो देखिए जैसे मैंने एंटर किया तो एंटर करने के बाद में यहाँ पर आपको डे भी शो करा दिया कि संडे जनवरी दो दो हज़ार बाईस, लेकिन मुझे सेम यहाँ की तरह यहाँ भी क्या शो कराना है, डेट शो कराने के यहाँ पे डेट दिखाए टू। तो सेम मैं यहाँ पे क्या करूँगा, डेट पे क्लिक करूँगा और मोर फंक्शन पर आके कस्टम से जाके उसको डे में कन्वर्ट कर दूंगा। लेकिन अभी क्या करता हूँ मैं इनको सबको ड्रॉ कर लेता हूँ। तो ड्रॉ करने के बाद में क्या होगा, मैं सबको एक साथ सेलेक्ट करके यहाँ से चेंज कर लूँगा। तो उससे पहले देखिए यहाँ पे मैं ड्रैग करूँगा इसको, तो ड्रैग करने के बाद में क्या दिखाएगी, ब्लैंक दिखाएगा। क्यों कि मुझे क्या करना है, ये जो आपका सेल है, मतलब ये आपका जो टू वाला सेल था, इसको मुझे क्या कर देना है, यहाँ पे फिक्स कर देना है। तो इस वाले सेल को सिलेक्ट करता हूँ और यहाँ पर एफ फोर से क्या कर देता हूँ, फिक्स, और फिक्स करने के बाद एंटर। अब ये सेल क्या हो चुका है हमारे यहाँ पर फिक्स हो चुका है। अब उसके बाद देखिए यहाँ पर मैं इसको आगे के लिए ड्रैग करता हूँ तो इसमें क्या है, सबके अंदर आपकी डेट शो करा देगा। जैसे फिलहाल हमने कहाँ तक डेट तक सेलेक्ट किया, थर्टी फर्स्ट तक, यहाँ पर मेरा थर्टी फर्स्ट तक शो करा दिया। अब क्या करता हूँ मैं इनको सबको सेलेक्ट किया, डेट में गया वापस, मोर फंक्शंस, और आपको किस पे जाना है, कस्टम, और यहाँ पर दे दीजिए क्या, डी, then okay. तो देखिए सबको क्या शो करा दिया, डेट के अंदर शो करा दिया, जो आपकी डेट थी वो शो करा दी। अब क्या करता हूँ मैं इनको सबको सेलेक्ट करता हूँ, यहाँ से जैसे मैंने इनको सेलेक्ट किया थर्टी फर्स्ट तक, सेलेक्ट करने के बाद मैं यहाँ पर फॉर्मेट पर आता हूँ। फॉर्मेट पे आने के बाद यहाँ पर कॉलम की विड्थ, और यहाँ पर कॉलम की विड्थ जो दे देता हूँ मैं कितनी दे देता हूँ, फाइव, और उसके बाद में ओके। तो देखिए हमारे यहाँ पर कॉलम की विड्थ क्या आ चुकी है, फाइव, तो उसी के अकॉर्डिंग हमारे यहाँ पर सेट हो चुके हैं। मैं यहाँ पर इनको भी थोड़ा सा साइज छोटा कर देता हूँ क्योंकि हमारे इसके अकॉर्डिंग सेट नहीं हो रहे। तो यहाँ पर मैंने साइज इसका सेट कर दिया और इसको भी मैंने यहाँ पर एटीन कर दिया।
तो देखिए अब यहाँ पे क्या शो करा दी, आपकी डेट तो शो करा दी, यहाँ पर आपकी डेट शो करा दी थर्टी फर्स्ट तक। अब इसी डेट के अकॉर्डिंग जो आपकी डेट है, इसी डेट के अकॉर्डिंग हम यहाँ पे क्या शो कराना चाहते हैं, डे शो कराए। क्या दिखाए, डे। तो यहाँ पर डे शो कराने के लिए हम क्या करेंगे, इक्वल टू टैक्स का यूज करेंगे। यहाँ पर हम फॉर्मूला यूज करेंगे क्या है, equal to text bracket open, और जो आपका वन है आप उसको सेलेक्ट कर लीजिए, मतलब जिसमें आपकी डेट वन दिखा रही थी उस कॉलम को मैंने यहाँ पे सेलेक्ट किया। कॉलम को सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे मैं करता हूँ कॉमा, इन्वर्टेड कॉमा, और यहाँ पे यूज कर दूंगा मैं क्या, ट्रिपल डी। ठीक है, टैक्स लिखा मैंने, ब्रैकेट ओपन, डेट फर्स्ट को सेलेक्ट किया, comma, inverted comma, triple D, inverted comma, bracket close, then enter. तो देखिए इसी के अकॉर्डिंग क्या शो करा दिया कि जो फर्स्ट जैन का था वो क्या था, सैटरडे। और मैं यहाँ पर इसको आगे के लिए ड्रैग कर देता हूँ, तो यहाँ तक मैंने ड्रैग किया तो देखिए सारे आपके डेज नेम शो करा दिए। उसके बाद मैं यहाँ पर इनकी फॉर्मेट चेंज कर लेता हूँ कि थोड़ा हमारा ये क्लियर शो कराए, तो मैंने इस टाइप से कर दिया इनको, मतलब क्या है यहाँ पर वर्टिकल कर दिया। ओके, और इनको मैं क्या है फॉर्मेट दे देता हूँ, जैसे इनको बोल्ड कर दिया है, इसके अंदर मैं कोई कलर फिल कर देता हूँ। ओके, तो देखिए अभी हमने क्या दिया यहाँ पर डेट और डे शो कराए। अब क्या करता हूँ मैं यहाँ पर संडे शो कराना चाहता हूँ कि जैसे संडे आए तो संडे के अकॉर्डिंग क्या शो कराए, उसके अंदर ऑटोमेटिक कलर फिल हो जाए। तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, यहाँ पर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद आपको किस पे जाना होगा, यहाँ पर कंडीशनल फॉर्मेटिंग। आप यहाँ पे कंडीशनल फॉर्मेटिंग पर आइए। कंडीशनल फॉर्मेटिंग पे आने के बाद आप यहाँ पर हाईलाइट सेल रूल्स पर आएंगे और यहाँ पर किस पर आइए, मोर रूल्स। तो या तो आप यहाँ से मोर रूल्स का यूज़ कर सकते हो या फिर न्यू रूल्स का यूज़ कर सकते हो। जैसे मैंने यहाँ पे न्यू रूल्स पर क्लिक किया, न्यू रूल्स पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा सबसे लास्ट में use a formula to determine which cell format. तो आप इस पर क्लिक करिए। इस पर क्लिक करने के बाद में अब आपको क्या करना है, यहाँ पर इक्वल टू, मतलब आपको इक्वल का साइन लगाना है, इक्वल टू आप क्या करिए यहाँ पर सैटरडे को सिलेक्ट कर लीजिए, मतलब इसके फर्स्ट डे को सिलेक्ट कर लेंगे कि यदि इस सेल के अंदर क्या है इक्वल इनवर्टेड कॉमा क्या होता है संडे, मैंने यहाँ पे लिखा संडे इनवर्टेड कॉमा। अब इसको क्या करता हूँ कि जो फॉर्मेट दे देता हूँ कि यदि इस किसी भी सेल के अंदर संडे मिले तो क्या है उसको फॉर्मेट क्रिएट कर दीजिए। फॉर्मेट क्रिएट करने से पहले क्या करता हूँ, देखिए मैं आगे के लिए भी इसको ड्रॉ करूंगा। तो आगे ड्रॉ करने के लिए मेरे यहाँ पर कॉलम तो चेंज होंगे, रॉ मेरी वही रहेगी, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ यहाँ पर ये कॉलम के आगे जो डॉलर का साइन है यहाँ से इसको हटा देता हूँ। रॉ के आगे जो डॉलर का साइन है वो मेरा सेम है, मैंने कॉलम के आगे का जो डॉलर का साइन था वो हटा दिया। उसके बाद मैं यहाँ पर क्या है फॉर्मेट दे देता हूँ। फॉर्मेट पर जाता हूँ और यहाँ पर फिल कलर कि जैसे संडे हो तो संडे के अंदर क्या कलर शो कराए। तो जैसे मैंने संडे के अंदर ये कलर दे दिया कि जैसे संडे आए तो संडे के अंदर ये कलर शो करा दे। ओके कर दीजिए, then okay कर दीजिए। उसके बाद देखिए जैसे मैं इसको आगे ड्रैग करता हूँ तो आगे ड्रैग करने के बाद जहाँ जहाँ संडे हैं तो वहाँ पे क्या किया इसने, ऑटोमेटिक कलर फिल कर दिया। और सेम इसको मैं आगे नीचे की साइड ड्रैग कर देता हूँ, ये देखिए, ठीक है। तो ये आपकी यहाँ पर क्या है, पूरी फॉर्मेट तैयार हो चुकी है। अब यहाँ पर जैसे ही आप मंथ नेम चेंज करेंगे, जैसे ही आप यहाँ पर मंथ नेम चेंज करेंगे, जैसे मैं अभी शॉर्ट में लिख रहा हूँ यहाँ पर फैब, मैंने यहाँ पर फैब लिखा तो देखिए आप क्या है, फैब के अकॉर्डिंग फैब ट्यूसडे से स्टार्ट हो रहा है और जो संडे था क्या था, छः तारीख का था, ठीक है। तो आप जैसे यहाँ पर मंथ नेम लिखेंगे उसी के अकॉर्डिंग देखिए क्या है, आपके डे भी चेंज हो गए और साथ ही साथ जो आपका संडे का कलर था वो भी यहाँ पर ऑटोमेटिक चेंज हो चुका है। मैंने कंट्रोल जेड कर लिया फिलहाल। अब उसके बाद मैं क्या करता हूँ कि यहाँ पर मैं इन सेलों के अंदर जैसे प्रेजेंट लिखूँ या एबसेंट लिखूँ तो उसके अंदर भी क्या हो जाए, कलर चेंज हो जाए। तो उसके लिए क्या करता हूँ, मैं इनको सिलेक्ट करता हूँ। जैसे मुझे इनमें चेंज करना है तो मैंने इन सारे सेलों को सिलेक्ट किया। सिलेक्ट करने के बाद में फिर से मैं कंडीशनल फॉर्मेटिंग पे जाता हूँ और हाईलाइट सेल रूल्स पर आने के बाद में इस बार जो मैं यूज़ करूँगा किसका, टेक्स्ट का यूज़ करूँगा। यहाँ पर मैं टेक्स्ट, यहाँ पर मैं टेक्स्ट लिखा के यहाँ पर जैसे पी मिले तो यहाँ पर मैंने क्या लिखा, पी, तो पी के अंदर क्या फॉर्मेट शो कराए, तो यहाँ पे मैं कस्टम फॉर्मेट दे देता हूँ कि जैसे पी मिले तो पी के अंदर क्या दिखाए, उसको ग्रीन कलर से फिल कर दे। तो यहाँ पे मैंने ग्रीन कलर लिखा और उसके बाद में ओके then okay. तो जैसे ही मैं यहाँ पे देखिए अब पी लिखूंगा, यहाँ पे मैं पी लिखा तो देखिए ऑटोमेटिक क्या आ गया, ग्रीन कलर आ गया। मैं फिलहाल कंट्रोल जेड कर रहा हूँ, फिर से मैं इनको सेलेक्ट करता हूँ, फिर से कंडीशनल फॉर्मेटिंग में गया, सेल हाईलाइट्स रूल्स टेक्स्ट, इस बार क्या लिख देता हूँ यहाँ पर एल, कि जैसे मैं यहाँ पे एल लिखूँ मतलब एबसेंट, तो आप यहाँ पर कस्टम फॉर्मेट, तो एल के अंदर क्या शो करा दें कि आपको ये, तो आपका यहाँ पर लाइट मतलब येलो कलर टाइप से शो करा दे, then okay करिए और ओके। तो जैसे मैं किसी भी सेल के अंदर एल लिखूंगा तो क्या शो कराएगा, इस कलर के अंदर शो कराएगा। उसके बाद मैं यहाँ पे क्या शो कराता हूँ हॉलीडे के लिए, कि हॉलीडे के लिए क्या कलर शो कराए, तो यहाँ पर फिर से जाता हूँ मैं सेल हाईलाइट्स और यहाँ पर क्या लिख देता हूँ एच, एच के अंदर जाके फिर से format, custom format, custom format पे आने के बाद में यहाँ पे क्या है, मैं फॉन्ट कलर दे देता हूँ कि जैसे मैं यहाँ पर एच लिखूँ तो क्या हो, उसको बोल्ड दिखाए और बोल्ड के बाद में क्या कलर उसके अंदर कलर शो करा दे, जैसे एक एग्जांपल डार्क रेड, उसके बाद ओके then okay. तो यहाँ पर जैसे देखिए मैं हॉलीडे लिखता हूँ तो हॉलीडे लिखने के बाद में क्या हुआ, उसको रेड कलर में शो करा दिया। ओके, तो देखिए इस टाइप से क्या है यहाँ पर ये फॉर्मेट आ चुकी है। अब इसको क्या करता हूँ, इसको मैं कंट्रोल डी से डुप्लीकेट कर देता हूँ। तो इसको भी मैं सेलेक्ट करता हूँ कंट्रोल डी से डुप्लीकेट। तो देखिए इस टाइप से मैंने क्या है हॉलीडेज। अब क्या करता हूँ यहाँ पर इनकी कुछ अटेंडेंस क्रिएट कर देता हूँ। जैसे मैंने यहाँ पर दिया प्रेजेंट प्रेजेंट प्रेजेंट, यहाँ पर एब्सेंट प्रेजेंट प्रेजेंट, इस टाइप से मैंने यहाँ पर प्रेजेंट ऐड करी और absent present present absent present.
और प्रेजेंट। ठीक है, अब मैंने यहाँ पे क्रिएट करी। उसके बाद मैं नेक्स्ट एम्प्लॉइज की भी बना देता हूँ मैं एक एग्जांपल। यहाँ पर फिर से सेम प्रेजेंट और एब्सेंट। मैंने फिलहाल यहाँ पे क्या है, दो एम्प्लॉइज का डेटा बनाया है। अब उसके बाद मैं क्या चाहता हूँ, यहाँ पर टोटल शो कराए कि उसकी प्रेजेंट और एब्सेंट। तो यहाँ पे लिखता हूँ मैं क्या, प्रेजेंट और एब्सेंट, then holiday और वर्किंग डे। ओके, मैं इनको सेलेक्ट करता हूँ दोनों रो को और यहाँ पर भी मैं मर्ज एंड सेंटर कर देता हूँ। इसको भी सिलेक्ट करता हूँ, इसको भी मर्ज एंड सेंटर, इसको भी सिलेक्ट किया मर्ज एंड सेंटर, और इसको भी सिलेक्ट किया यहाँ पर मर्ज एंड सेंटर। तो देखिए उसके बाद क्या करता हूँ, मेरा जो वर्किंग डे है, वर्किंग डे का जो मुझे वर्किंग है वो ऊपर रखना है और डे नीचे। तो यहाँ पर क्या करता हूँ, मैं वर्किंग के बाद में ऑल्ट के साथ यहाँ पर एंटर प्रेस कर दूंगा, तो क्या होगा, मेरा वर्किंग डे इस टाइप से शो कराएगा। और इसका थोड़ा सा साइज में इस टाइप से इंक्रीज कर देता हूँ। ये इनको सेलेक्ट करता हूँ, सेलेक्ट करने के बाद में इनको यहाँ पर मैं सेंटर में रख लेता हूँ। Then इसका इनका भी मैं साइज़ यहाँ पर फिक्स कर देता हूँ, जैसे मैंने यहाँ पर साइज़, ठीक है, तो इस टाइप से मैंने यहाँ पर इनका साइज़, इनके अंदर भी मुझे कोई कलर फॉर्मेट रखनी है तो मैं यहाँ पर इनके अंदर भी कलर फॉर्मेट दे देता हूँ। जैसे मैंने ये फॉर्मेट दी और इनका कलर मैं दे देता हूँ रेड। Then इसके यहाँ पर मैं बॉर्डर यूज़ कर देता हूँ और यहाँ पर थिक लाइन बॉर्डर। तो देखिए इस टाइप से मैंने यहाँ पर ऐड किया। अब मुझे क्या करना है, यहाँ पर इसकी प्रेजेंट शो करानी है कि इसकी टोटल प्रेजेंट कितनी है, एब्सेंट कितनी है और हॉलीडेज और टोटल वर्किंग डेज कितने हैं इसके। यहाँ पर जो हम फॉर्मूला यूज़ करेंगे क्या करेंगे, इक्वल टू काउंट if. यहाँ पर हम फॉर्मूला लगाएंगे क्या है, equal to count if bracket open. आपकी जो फर्स्ट डेट है, मतलब जिसकी जो फर्स्ट डेट है, आप यहाँ से इसे सिलेक्ट करिए, कहाँ तक, थर्टी फर्स्ट तक। Okay, then comma, inverted comma, उसके बाद क्या फाइंड करना है मैं यहाँ पर प्रेजेंट। तो प्रेजेंट के लिए यहाँ पे क्या लिखूंगा मैं, पी, यहाँ पे मैं पी लिखा, inverted comma, bracket close, then enter. तो देखिए इसकी टोटल प्रेजेंट शो करा दें कि इसकी टोटल प्रेजेंट कितनी है। उसके बाद सेम यहाँ पर एब्सेंट, तो equal to count if bracket open, और आप इस रॉ को फिर से सिलेक्ट करिए, यहाँ पर मैंने ये रॉ सेलेक्ट करी, कॉमा इन्वर्टेड कॉमा, इस बार मुझे एब्सेंट फाइंड करनी है तो मतलब L inverted comma bracket close, तो इसकी ये absent. Then holidays equal to count if bracket open, select करिए इस रॉ को पूरी को, Comma inverted comma holiday के लिए H inverted comma bracket close enter. तो देखिए इसके क्या है, प्रेजेंट जो है वो टोटल प्रेजेंट कितनी है 22, एबसेंट है इसकी 4 और हॉलीडेज है 5। अब क्या करना है मुझे यहाँ पर जो शो कराना है, क्या शो कराना है, इसके वर्किंग डे शो कराने हैं कि इसके टोटल वर्किंग डेज कितने हुए। तो देखिए आप नॉर्मल स्टेप से प्लस करेंगे कि इसमें आपने किया इक्वल टू 22 प्लस 5, तो आप इस टाइप से देखेंगे तो 27 इसके तो सही शो करा दिए, लेकिन जब हम आगे के लिए भी यूज़ करेंगे तो इनमें क्या है, इनके भी एबसेंट चेंज होंगे, प्रेजेंट चेंज होंगे, इसके कुछ प्रेजेंट मिल सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे देखिए इसको नीचे ड्रॉ करता हूँ तो इसकी प्रेजेंट कितनी 23, इसको ड्रॉ करता हूँ तो 3 एबसेंट और हॉलीडेज इसके सेम। अब इसको मैं ऐसे नीचे की साइड ड्रॉ करूँगा तो देखिए इसके भी क्या है 27 वर्किंग डे शो करा रहा है। तो इसके लिए मैं क्या करता हूँ, इसके लिए जो मैं फॉर्मूला अप्लाई करूँगा वो फॉर्मूला क्या अप्लाई करूँगा, इक्वल टू ब्रैकेट ओपन, इसके अंदर क्या करेंगे, जो इसकी प्रेजेंट है प्रेजेंट के अंदर प्लस कर देंगे क्या, हॉलीडेज को इस टाइप से। देन आप ब्रैकेट क्लोज करिए, एंटर करिए। तो आप देखिए इस टाइप से इसकी 27 आ गई। आप ऐसे ड्रॉ करेंगे तो देखिए इसकी प्रेजेंट कितनी आई 28। उसके बाद आप नीचे तक जैसे ड्रैग करके लेके जाएंगे तो देखिए अभी 0। अब मैं यहाँ पे चेंज करता हूँ, इसका भी क्या है यहाँ पर हॉलीडे को मैंने ड्रैग कर दिया। अब यहाँ पे देखिए मैं यहीं से एबसेंट प्रेजेंट शो करा रहा हूँ, इनकी किसी की भी मैं यहाँ पे शो करा रहा हूँ, देखिए प्रेजेंट शो करा रहा हूँ तो क्या है ऑटोमेटिक वहाँ पर प्रेजेंट हमारी चेंज हो जाएंगे। मैं यहाँ पर इन फॉर्मूलों को भी ड्रैग कर देता हूँ नीचे के लिए, यहाँ पर ड्रैग किया और इनको भी ड्रैग किया इस टाइप से, ठीक है। तो जैसे जैसे देखिए मैं यहाँ पर चेंज करूँगा उसी के अकॉर्डिंग वहाँ पर क्या है उनकी प्रेजेंट और एबसेंट ऑटोमेटिक चेंज होती जाएगी। ये देखिए ओके, तो इसके आप देखिए 27 प्रेजेंट है, 2 एबसेंट है, हॉलीडेज 5, तो इसकी टोटल प्रेजेंट कितनी हुई 22, ठीक है। क्योंकि फिलहाल जो मैंने इसकी एबसेंट प्रेजेंट शो करा रहा हूँ कितने से, 10 तारीख से शो करा रहा हूँ। आप इसकी शो कराएंगे तो यहाँ पर आप इसकी शो कराइए तो देखिए इसकी शो करा देगा आपको। तो देखिए इसकी भी शो करा दी, 18 इसकी प्रेजेंट है, एक एबसेंट है, हॉलीडे 5, तो इसकी प्रेजेंट टोटल कितनी दिखाई 23। तो देखिए इस टाइप से आप क्या है absent present and total working days find कर सकते हो। तो देखिए इस टाइप से आप Fully Automatic Attendance Sheet बना सकते हो। तो आज मैंने एक्सेल के अंदर आपको Automatic Attendance Sheet बनाना बताया कि कैसे हम Attendance Sheet बना सकते हैं। आज की क्लास में यहीं पर ख़त्म करता हूं। उम्मीद करता हूं आज की क्लास आपको पसंद आई होगी। क्लास पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर लें, प्लस बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि ऐसे ही आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। Thank you so much. जय हिंद, जय श्री राम।